हे गाइस, जय हिंद। स्वागत है आपका agrarian BHU YouTube channel पर। और इस वीडियो में हम बात करेंगे मध्य प्रदेश ग्रामीण उद्यान विस्तार अधिकारी एग्ज़ाम के बारे में, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन में काफ़ी अच्छे समय से लगे हुए हैं और एग्ज़ाम का जो है एडमिट कार्ड भर आने वाला है और एक इन्फॉर्मेशन आई है कि एग्ज़ाम पोस्टपोन हो सकता है। तो इसी इन्फॉर्मेशन को लेकर हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं, क्योंकि नेक्स्ट आने वाले वीक में जो है एग्ज़ाम होने वाला है और अभी तक एडमिट कार्ड नहीं आए हैं और ख़बर ये है कि ये पोस्टपोन्ड हो सकता है। किन कारणों से, तो हम यहाँ पर जान लेते हैं। आपको इस वीडियो के साथ आखिर तक बने रहना है। देखते हैं दैनिक भास्कर की ये कटिंग है न्यूज़ की। एमपी में अटक सकती हैं भर्ती परीक्षाएँ, निरस्त किया नया एजेंसी का टेंडर। जो व्यापम है, पीईबी है, प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड है, जिसने एग्ज़ाम कराने के लिए जो नई एजेंसी को टेंडर दिया था वो जो है निरस्त हो चुका है। हालांकि ये जो है 10 से 12 दिन पुरानी भी एक इन्फॉर्मेशन चल रही थी कि व्यापम ने जो है टेंडर निरस्त किया है कंपनियों का, लेकिन ये आज का ही एग्ज़ाम के रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है दैनिक भास्कर में। पीईबी ने जो है ऑनलाइन परीक्षा कराने के लिए नई एजेंसी को जो है टेंडर निकाला था, उसे भी उसने निरस्त कर दिया है। ऑनलाइन सिस्टम को वो मजबूती देने के लिए सिक्योरिटी का फीचर जोड़ना चाह रहा था। टेंडर निरस्त होने के कारण यह काम अटक ही गया है और आने वाली परीक्षाएं, क्योंकि RHEO, SHDO, district manager, quality controller, इनके जो एग्ज़ाम हैं अभी मई में अगले वाले सप्ताह में होने वाले थे, अभी तक जो है एडमिट कार्ड नहीं आया है। और यहाँ पर लिखा है पीईबी के शेड्यूल में मई में 4 परीक्षाएं जो है प्रस्तावित थीं और ये जो हैं पोस्टपोन्ड हो सकती हैं। ये मैं अभी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, 1 बजे का समय है, हो सकता है कि आज शाम तक या कल तक ऑफिशियल ही नोटिफिकेशन व्यापम की साइट पर डल जाए कि एग्ज़ाम को पोस्टपोन किया जा रहा है, या फिर एडमिट कार्ड भी आ सकते हैं। मैं बोल रहा हूँ 90% चांस है कि जो एग्ज़ाम है वो आगे पोस्टपोन होने वाला है। कारण है जिस कंपनी को टेंडर दिया वो टेंडर निरस्त कर दिया गया है और एग्ज़ाम अगले वीक है, तो इतना जल्दी ये सब चीज़ें नहीं हो पाएंगी। और इस वीडियो का बनाने का उद्देश्य यही है कि आप तक एक बेसिक इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए ताकि आपको पता रहे कि एग्ज़ाम के रिलेटेड क्या हो रहा है। और कोई बात नहीं है। अगर इस चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। agrarian BHU channel पर एग्रीकल्चर जॉब्स और एग्रीकल्चर से जुड़ा हुआ अपडेट समय समय पर मिलता रहता है। वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर फैलाएं। कोई बात हो तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। जैसे ही कोई नया अपडेट मुझे मिलेगा मैं वीडियो के माध्यम से आप तक ज़रूर पहुंचाऊंगा। मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।